आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मेरे नाम असिद्धान तक नहीं होतरी स्टेडी ग्लोस पर आपका बहुत दुस्वागत है अब मेरी गर्दन ठीक है 90% तो ठीकी है मैंने रेच्चर अप्लोड किया आपने देखा कि नहीं जरूर देखेगा भाई यह नेक पेंज होता है बहुत खतरनाक होता है और बहुत बहुत शुक्रिया वाई न्यूएर का गिफ्ट जो आपने दिया आट लाग सब्सक्राइबर्स हमारे पूरे होगे तैंकिस सो वेरी मच तो आज हम बात करेंगे आपरेशन वाइट वाश की ऑपरेशन वाइट वाश जो है भाई वाइट वाश किसको वाइट वाश किया किसको धो दिया यहाँ पे यहाँ पे सफेदी की चमकार पाकिस्तान ने जहली पाकिस्तान को एकदम सफेद कर दिया खतम कर दिया यही बरत में दब गए दोस्तों ये देखिए ये 140 भाई इंडियन रिपोर्ट्स की माने तो 140 के करीब पाकिस्तानी सोल्जा जिसमें करनल थे वो मारे गए अब ये 12 अपरिल के घटना है 12 अपरेल 2012 क्या हुआ कि जब ये बहुत बड़ा आवलांश आया ये गायरी सेक्टर में बहुत बड़ा आवलांश आया और ये इतना भ्यानग भूस कलन था पुरलब यहां पर जो अविल्या परफ हाई, एवलांश आया, बहुत थियोरी जाने लगी, क्योंकि इस एरिया में एवलांश नहीं देखा जाता, उसमें से एक थियोरी की बात करें, तो ये बताई जाती है, कि भारत का जो हतियार, काली, जो फ्यूचर वेपन, उसमें मैंने एक लेचर बनाया है, काली आप भी तीन दिन पहली अप्लोड हो है, तो आप जरूर देखें कि भारत का वो फ्यूचर वेपन है, तो अब हुआ क्या, कि ये भारत के उपर आरोप लगा, कि भाई, ये काली हो सकता है, इसमें एक पॉसिबिलिटी है, क्योंकि जब ये एवलांश आया, क्योंकि ये वेडिय तो बहुत पहले से disputed रहा है, इधर नॉर्दन साइट में हेवी बरव बारी बहुत बरव गिरती है, लेकिन एवलांश का इतना ज़्यादा possibility नहीं रहती है, फिर यहाँ पे किसी की body नहीं मिली, किसी की body नहीं मिली, तो ऐसा क्या हुआ सब जल के खतम, तो यहाँ पे यही बताया गया, कि एक possibility A, B है, कि भारत ने future weapon का use किया है, भारत ने काली का इस्तमाल किया है, तो हम उसी की ही बात करेंगे, operation white wash की बात करेंगे, कि क्या वाकई में ऐसा हुआ, देखिए, जो story है मैं आपको बताऊंगा, जो माना जाता है मैं आपको बताऊंगा, वैसे अगर आप देखोगे, इंटरनेट पे देखोगे, या अगर आप किताब भी पढ़ोगे, तो उसमें इसका सिकर ऐस सच मिलता नहीं है, ठीक है, लेकिन बहुत ज़्यदा possibility है, देखिए, सरकार तो बहुत ज़्यदा possibility है, कि काली का इस्तमाल हुआ हो, तो ये 7 अप्रेल 2012 की घटन है, 139 पाकिस्तानी आर्मी सोल्जर्ज, वैसे ये 130 प्लस बताई जाते हैं, और ऐसे माने तो 124 है, बट, 130 प्लस पाकिस्तानी सोल्जर्ज जो है, उनकी मौत हो गई थी, 80-100 फिट, इतनी मोटी बरत, बरफ की, इतनी परत मोटी थी, उसके नीचे दपके मर गए, तो ऐसा क् पाकि इतना भयानक पाई ये गायरी सेक्टर में एवलांच आता ही नहीं है, आपको बता दो कि ये सियाचिन में 150 से जादा मिलिटरी बेस हैं, दुनिया की सबसे उचाई पे इस बैटल फिल्ड को माना जाता है, आप समझे कि आप इतनी उचाई पे हो, वालो साल यहां पे बरफ रहती है, ये एक बैटल फिल्ड बनी हुई है, 1949 में सियाचिन पे दोस्तों भारत और पाकिस्तान को कोई खास एगरिमेंट हुआ नहीं, लो सी तो बनाई गई, 1965 के बाद लो सी आई, लेकिन आप ये समझे कि अभी भी ये वाला एरिया डिस्प्यूटेड ही है, कभी होता कहा ना कि लद्दाक और ये वाला एरिया ऐसा है कि सर्दियों में या पे बहुत ज़दा बरवबारी पड़ती है, तो ये एक mutual understanding है कि सेना जो है, वो अपनी अपनी टुकडियों को वापस बुला लेती है, जो यहाँ पे सोलजर स्तेनाथ है, क्योंकि इतनी बरवबार बारी गिरती है ना, जैसे कारगिल में उसने किया था, उसने अपनी सेना को भेज दिया था, तो ऐसे ऑपरेशन में एक दूर में, डिस्प्यूटेट रिजिन को, सियाचन रिजिन को यहाँ पे पाकिस्तान ने औरकिपाई करने की कोशिश की, फिर इंडियन आमी ने भाई अब यहाँ पे इंसिदेंट यह 4500 मीटर्स यह इतने उपचाई पे हुआ और यह बहुत आप समझे कि इसको लेके बहुत ज़दा थियोरी आती है, 15,000 फीट की उचाई पे है भाई यह गाईरी डिस्ट्रिक्ट जो है और यह समझे कि जो भारत के बॉर्डर है, वहाँ बह बिलांच आया, अब इसके बाद रिस्की ऑपरेशन शुरूर हुए, लेकिन रिस्की ऑपरेशन में दोस्तों बॉडिस ही नहीं मिली, क्योंकि पहली बात तो यह एरिया ऐसा है कि यहाँ पे बॉडिस आपको मिलेगी नहीं, आएगे शुरुवात में कुछ रिपोर्ट की म अब देखिए, 29 माई 2012 को पाकिस्तान ने ये बोला कि भाई हमारे 129 सोल्जर्स की मौत हो चुकी है और 11 सिविलियन्स भी मारे गयाने की टोटल 140, ये आप देख सकते हो, सियाचिन ये वाला एरिया, ठीक है, ये है गायरी आर्मी कैम्प, ठीक है, अब देखिए, यहाँ पे है कि भू सकलन होगे, लेकिन एवलांश तो आया, गायरी सेक्टर में एवलांश आया, तो ये बड़फ का टुकड़ा, ये अपने साथ आसपास की बड़फ को लेके खतम किया यहाँ पे, एक और ठोड़ी मानी जाती है कि यहाँ पे, हाँ, यहाँ पे, एंडियन आमी, क्यों बे मिलिटरी है, यहाँ कंस्ट्रक्शन अक्टिविटी चलती रहती है, कुछ ना कुछ चलता रहता है, तो इंडियन आमी की वज़े से, कार्बन डेपॉजिट इतने जादा हो गए थे, कि इसकी वज़े से, ये वलांश आया, लेक इसका जवाब हुँको कभी नी मिल पाएगा, क्योंको हरो सरकार ने हमेशा इसके हाथ खड़े किया, कि भाई, देखो हम तो लह मांते, हमारों कोई लेना देना नहीं है, अवलांश आया, लेकिन अगर रिपोर्ट्स की माने, देखे काली जो है, वो 1985 से बनाया जा रहा है, शुरवात में काली को इंडस्ट्रियल परपस के लिए बनाया गया, बाद में बार्क ने इसको देखा कि भाई, इसकी तो बहुत ज़्यादा पोटेंशल यूज है, इसको तो मारों में भी यूज कर सकते हैं, 2018 में मनोहर परिकर से पूछा गया था कि बताए काली के बारे म इंडियन पालियमेंड में, लेकिन उन्हें ने बताने समाना कर दिया था सिक्यूरिटी रीजन्स की वज़े से, तो दोस्तों काली हमारा एक फ्यूचरिस्टिक काली एमका, जो फिफ्ट जनरेशन फाइटर है, और ऐसे बहुत सारे हमारे फ्यूचरिस्टिक वेपन्स है, अल्रेडी टेस्टिक हो चुकी है, शुरुआत में तो काली 100, फिर काली 200, देखें, यह बटान करता है, अपग्रेडेशन है, इतनी सारी एनरजी निकलती है, इतनी सारी एनरजी निकलती है, उन्द लेचर मैंने देखिएगा, डिस्क्रिप्चन बॉक्स में उसका लिंक द पता आया नहीं सार, हमको कैसे पता चला है, सारी खबरें लीक हो जाती है, अर्दा हिंदू पर आर्टिकल्स देखो, इंडियन एक्स्प्रेस पर आर्टिकल्स देखो, किताबें पढ़ो, सब पता चल जाता है, तो अब यह क्या नाचुरल एवलांश है, इसकी अगर एपो कातियार है, इसको तो अगर हम अपनी आर्मी मिला है, तो मज़ा ही आ जाए, तो अब वो लगातार सोचने लगा, कि भाई इसका आर्मी का एक बार इसको यूज करना है, तो भाई, काली ये शुरू हुआ था, काली 200 से, जो की, बहुत हाई लेवल पे जाएंगे, तो काली 5000 है, तो अब यहाँ पे सरकार के नुमती लेनी थी, सियाचिन में पाकिस्तानी सोल्जर्स के अक्टिविटी आपको पता ही है, अब इनको एक बार सबक सिकाना था, कि भाई, ऐसा सबक सिका है, खेल खतम करें, तो 2012, 2012, इस बीच तीन साल तक भाई, सब कुछ पनुचन लेने में ही निकल गया, वो सब में महान सिंग प्रदान मंत्री थे, उनको मनाया गया, तो अल्टीमेट ही हम यह देखते हैं, कि भारत सरकार ने ये मिशन, ऑपरेशन, वाइट वाउच इसका नाम दिया गया, हाला कि मैं फिर से बता रहा हूं कि इस मिशन पर पुष्टी नहीं क अब यहां से शुरुआत होती है, एक मिशन की, अब इसमें D.I.D.O, RAW ये दोनों involved थे, ऐसा बताया जाता है, कि साउथ से साइन्टेस्ट को बुलाया गया था, साउथ से वघ्यानिक आये, और यहां पर इनों की ट्रेनिंग की बकायदा, क्योंकि भाई काली वेपन को यहां पर इंस्ट्रॉल करना तो बहुत बहुत भारी है, उसको यहां पर ले कैसे जाओगे, एक जगां पर ही आप से वार कराया गया, इतनी ज़्यादा एनरजी दी, तो अब यही चीज़ है कि जादता लोगों का मानना है कि इत वोस नाट अ नाच्रल एवलांश, बट लेजर बीन एक्सपरिमेंट, डी आइडियो और रो, और दोस्तों इसमें भाबा अटॉमिक रिसर सेंटर भी था, क् जब टेकनिकल प्रॉब्लम्स आई, जब काली कोई सेरिया में ले गए, तो टेकनिकल प्रॉब्लम्स थी, तो बार्क के साइंटिस्ट की भी मदद ली गई, हाइली कॉन्फिदेंशल ओपरेशन था, इस तरीके कि बहुत सारे ओपरेशन किये जाते हैं, जिसको नाम दिया या ओपरेशन वाइट वॉश, ठीक है, दोस्तों आपको पता है, कर नाम क्या था, वो जासू जो है स्वेडन का भी उसको एक्स्टेडिट किया जा रहा है, नाम भूल गया मैं, जूलियन असांज, जूलियन असांज, जूलियन असांज ने एक वीडियो बनाई थी, आपक बहुत सरे उपरेशन होते हैं, जो कापल हाईली ट्राटिफाइड होते हैं, जिनकी जानकारी बाहर नहीं आ सकती, लेकिन वो होते हैं, ओपरेशन वाइट वॉश, ऐसा बोला जाते हैं, एक ऐसा ही ओपरेशन था, इसमें सबसे पहले हम काली वेपन का पहली बार टेस्टि थी है, इस फ्यूचरिस्टिक वेपन की पहली बार टेस्टिंग थी है, ठीक है, अब यहां पे, जो सक्की मैंने बताया, कि इससे उतना ज्यादा इनर्जी निकलती है, इतनी ज्यादा इनर्जी निकलती है, कि ये पूरे शेहर को तबाह कर दे, फिर ये तो बरफ थी, समझ तो अपरेशन वाइट वाइट वाश, बट मैं आपको यही बता रहा था, कि भाई इतने बड़े वेपन को, इतने बड़े वेपन को, इतनी दूर कैसे ले जाया जाए, और एनर्जी भी दे नहीं इतने बड़े वेपन को, तो ऐसा भोला जाते कि IEL-76 एरक्राफ्ट, इसको पूरी स्रक्षर दी जाए, यहां तक दोस्तों रिफ्यूलिंग की भी, क्योंकि प्लेन उड़े को इसको रिफ्यूल भी करना पड़ेगा, वो भी हवा में कर रखी थी, तो इतने सारे विमान जो है, एक साथ निकले थे, ताकि पाकिस्तानियों को सबक सिखाया जा सक और यह मैंने आपको बता है कि 2009 में शुरू हुआ तक जजज़ वहाँ टैनल को जो कि क्लोज़ थी बहुत हैवी स्नेफॉल इसनोफॉल उटी वहाँ पे जब देखा एक इंटेलिजेंस ऑफिसर ने कि भाई यह कौन सा वेपन है, यह मशीन है, वहाँ से इसको मिंटों में स यह लेजर साइंस एंट टेकनोलोजी यह भी साथ में काम कर रहे थे, ठीक है, तो यह इस मूवी, यह पूरी जो हम यह देखते हैं कि इस स्नोफ को निकाल रहे थे, यूजिंग, काली यह तो मैंने आपको बताई चुका हूँ, किलो एंपियर लीनियर इंजेक्टर, लेजर ओफिसर ने देखा, तो उनको यह लगा, यह मैंने, अरे यह रे, कैसी फोटो हागी है, यह मैंने लेच्चर बनाया है, दोस्तों, काली पे आप तो देख लीजेगा, तो साइंटिस्ट को यह लगा कि भाई, इसको तो हम यूज कर सकते हैं, तो भाई यह कि, IL-78, स्री, IL-78 जेट्स भी, इनको भी बुलाया गया था, तो समझ रहे हैं, कि यह प्लेन चल रहा है, साथ में रिफ्यूलिंग के लिए IL-76, उसके बाद 6 सुकोई फाइटर, और मिराज, 10 मिराज भी, यह पूरा जथा जो है, काली को उपर लेके गया, क्यों, ताकि पाकिस्तानियों की इ ठीक है, तो अरली मॉर्निंग, साथ अप्रेल, सुबा 6 बज़े के करीब, इन्होंने लेजर शूटिंग, 100% प्रिशिशन था, 100%, यह इन्होंने लेजर शूटिंग स्टार्ट की, और मिंटों में, पाकिस्तानी सोल्जर्स जो है, पाकिस्तानी सोल्जर्स, पूरा शाया, और तुकरी मोटी परत, समझ लिजे कि जितना एक घार होता है न, इतनी मोटी परत थी, ठीक है, यह जम भी, उससे भी ज्यादा मोटी, तो ऐसा कुछ हुआ, तो अब यही है कि जब यह पूछा जाता है कि क्या ओप्रेशन वाइट वाश हुआ था, क्या ओप्रेश पाकिस्तानियों का यह मानना है, पाकिस्तान ने एक बार आरोप लगाया था भारत पर, कि भाई भारत, मैंने बता कि भारत सरकार ने इसमें परला जाड़ दिया, कि हमारा इसमें कोई लेना देना नहीं है, 14 जुलाई, 2000 अक्ठार को पार्लिमेंट सरकार से पूछा था, कि यह लेचर था दोस्तों, ठीक है, ओपरेशन वाइट वाश पे, किस तरीके से भारत ने हमारे फ्यूचरिस्टिक वेपन्स को यूज करके, पाकिस्तानियों को धूल चटाई, इसमें से 140 पाकिस्तानी जो है, वो मारे गए थे, ओके, मैं फिर से बता रहा हूँ दोस्तों, कि देखिए, यह एक possible theories में से एक है, ऐसा हो सकता है, ना भी हुआ हो, हो सकता है, यह natural avalanche हो, माने कि भूस कला नो गया, बहुत बड़ा टुकड़ा तूट के गिर गया, कारबन की वज़े से, लेकिन वह नहीं बता है, कि इसकी भी possibility काफी जादा है, खुछ रही परते रहे से दान तक डियोतरी signing of, एक चीज मैं और बताना चाहूँगा, कि बाइट जो हमारी sale है, हमने कल तक कर दी है, तो तीन जनवरी तक, तीन जनवरी तक, क्योंकि देखिए, 31 दिसंबर को यह sale खतम होनी थी, एक जनवरी को हमारे prices बढ़ने थे, लेकिन बहुत सारे बच्चों का मैसेज आया है, कि सर प्लीज अभी prices मत बढ़ाएं, क्योंकि अभी, एक तो यह चीज हुआ था कि 31 दिसंबर को बहुत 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 पेमिंट अटक गया था, फिर सर सेलरी आनी है, थोड़ा सा अधिक्कत हो रही है, एमाई कुछ लोग ऑप्शन को ट्रैक कर रहे तो उ सानिमोफ.